उनतीस मार्च को mannara chopra का बर्थडे है, उनका जन्मदिन है और बिग बॉस के बाद ये mannara chopra का पहला जन्मदिन है जो फैंस मनारा के सेलिब्रेट करने वाले हैं। फैंस बहुत एक्साइटेड हैं, mannara fam हो चाहे मनारियंस हो, वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं इस दिन के लिए। देखिए 29 के लिए फैंस बहुत ज़्यादा बेसब्र होकर इंतज़ार कर रहे हैं और कब से ही इंतज़ार कर रहे हैं। मतलब मैं देख रहा हूँ पिछले एक महीने से लगभग मनारा के बर्थडे को लेकर जो हाइप है वो बना हुआ है लगातार आ, कि भाई मनारा का बर्थडे आ रहा है, हमें ट्रेंड करना है, मेगा ट्रेंड करेंगे हम। तो 28 तारीख को 11 बजे को एक मेगा ट्रेंड होगा। जी हाँ, रात को 11 बजे से ही जो मनारा के बर्थडे के लिए ट्रेंड है वो स्टार्ट हो जाएगा। I am sure this trend would really do very good और ये बहुत ह्यूज एक ट्रेंड रहने वाला है। लेकिन इसी बीच अब mannara chopra के फैंस और Munawar Faruqui के फैंस के बीच में एक वॉर छिड़ गई है सोशल मीडिया पर। देखिए डेफिनेटली हम सोशल मीडिया पर देखते हैं आजकल बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ के फैंडम्स हैं जो आ, कि एक दूसरे को you know Uh, मतलब पूरी फैंडम्स नहीं बट कुछ पर्टिकुलर ऐसे you know कुछ गिने गिने चुने लोग होते हैं फैंडम्स में जो uh, थोड़ा सा रकस क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए mannara chopra के इस मेगा ट्रेंड को लेकर Munawar Faruqui के कुछ फैंस की तरफ से डेफिनेटली कुछ ऐसी चीज़ें बोली जा रही हैं जो कि अब मन्नारा चोपड़ा के फैंस अच्छे पसंद नहीं कर रहे हैं। जैसे कि Munawar Faruqui के कुछ फैंस हैं जो ऐसा बोल रहे हैं कि भाई हम बहुत ही बेकार ट्रेंड चलाएंगे उस दिन जिस दिन बर्थडे होगा मनारा का, या फिर you know मनारा को लेकर उल्टा सीधा बोले जा बो, मतलब बोला जा रहा है सोशल मीडिया पर। बहुत सारे ऐसे ट्वीट्स और रीट्वीट्स, रीपोस्ट, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो फिलहाल mannara chopra के अगेंस्ट मुनव्वर के कुछ फैंस कर रहे हैं। हालांकि फिर एक मुनारा शिपर्स भी आता है जो मनारा और मुनव्वर दोनों को पसंद करते हैं, साथ में हो चाहे या फिर इंडिविजुअली हो, तो दोनों को ही पसंद किया जाता है। लेकिन अब जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर mannara chopra के फैंस वर्सेस Munawar Faruqui के फैंस हो गया है और देखिए अब जो mannara chopra के फैंस हैं वो भी आगे से you know जवाब दे रहे हैं मुनव्वर के फैंस को कि भाई अगर आ, मनारा के खिलाफ कुछ भी ऐसा ट्रेंड हुआ या मनारा के खिलाफ कुछ हुआ है तो देखिए जो अंजाम है उसका फिर भुगतना होगा मुनव्वर के फैंस को भी, क्योंकि फिर मनारा के फैंस भी पीछे नहीं हटेंगे। वो भी बहुत सारी चीज़ें मुनव्वर के बारे में या फिर मुनव्वर की जो हिस्ट्री है उसको उठाया जाएगा। मुनव्वर के कुछ फैंस मनारा को नेपो किड बोल रहे हैं, दूसरी तरफ मनारा के फैंस फिर मुनव्वर की जो एक लॉन्ग हिस्ट्री रही है ऑफ लव स्टोरीज और you know ये सारी चीज़ें, तो मनारा के फैंस फिर ये कह रहे हैं कि भाई हम फिर इन इन सब चीज़ों को भी आगे लाएंगे अगर ऐसा होता है तो, अगर मनारा के खिलाफ कुछ भी बोला गया तो। अब देखिए ये वॉर छिड़ रही है एक मनारा वर्सेस मुनव्वर के फैंस के बीच में। हालांकि अब मैं आपको बताता हूं, ये तो सिर्फ फैंडम्स की बात है या लाइक मुनव्वर की जनता या मनारा फैंस मनारियंस, मनारा की ट्राइब, ये तो इन लोगों की बात है। जो mannara chopra और Munawar Faruqui हैं, वो दोनों को शायद इस बारे में पता भी नहीं होगा कि भाई ऐसा कुछ भी हो रहा है या फिर ऐसा कुछ भी चल रहा है। मुनव्वर I am sure ज़्यादा एक्टिव रहते हैं ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, सोशल मीडिया पर, तो उन्हें डेफिनेटली फिर भी थोड़ा आइडिया हो सकता है इधर उधर से। हावेवर अब Munawar Faruqui पर आते हैं। मुनव्वर के फैंस को ऐसा लगता है कि अगर किसी आ, लड़की को, फॉर इंस्टेंस आयशा खान हो या mannara chopra हो या फिर हो आ, नाजिला, इन सबको कुछ बोलेंगे तो मुनव्वर को अच्छा लगेगा। जबकि मुनव्वर साफ साफ कह चुके हैं अपने ट्विटर स्पेस में या फिर कहीं पर भी वो कह चुके हैं कि भाई किसी को गाली मत बोलो, किसी को बुरा या भला मत बोलो, किसी को बुरा मत बोलो, किसी को गलत मत बोलो। वो खुद बोल चुके हैं, ये अपने सभी फैन से रिक्वेस्ट कर चुके हैं। आज अभिषेक कुमार आए, उन्होंने भी रिक्वेस्ट करी अपने फैन से कि भाई खानजादी के खिलाफ कुछ मत बोलो, खानजादी के खिलाफ अगर आप बोलोगे तो फिर भाई वो अच्छी बात नहीं है, क्योंकि खानजादी मेरी फ्रेंड है। You know, बहुत सारे लोग लिंकअप भी कर रहे थे अभिषेक खानजादी को, उन्होंने वहीं फुल स्टॉप लगा दिया कि भाई मेरी फ्रेंड है वो, जैसे मनारा मेरी फ्रेंड है, आयशा मेरी फ्रेंड है, वैसे खानजादी है। अब मुनव्वर भी बहुत बार अपने फैंस को आके आयशा के बारे में बोल चुके हैं कि भाई अब किसी के बारे में बुरा मत बोलो। एल्विश के साथ भी कंट्रोवर्सी जब मुनव्वर की हुई थी तो मुनव्वर आगे आए थे, उन्होंने कहा था अपने सभी फैंस को कि भाई तुम नफरत के जगह पर प्यार बरसाओ, मतलब अगर चाहे सामने से नफरत आ रही हो लेकिन तुम प्यार दिखाओ, तुम अपना प्यार, क्योंकि मैं बात करता हूँ प्यार को you know promote करने की। बाकायदा उन्होंने एक कॉन्सर्ट में, एक इवेंट में ये चीज़ बोली है अपने सभी फैंस को कि भाई तुम प्यार फैलाओ और मैं यहाँ पे प्यार फैलाने आया हूँ, नफरत फैलाने नहीं आया। मुझे नहीं चाहिए कि मेरे फैंस किसी को गाली दे जाके। और ये Munawar Faruqui के ही शब्द हैं। तो जब आपके जो आइडियल हैं या फिर आपके जो जिनको आप बहुत ज़्यादा एक you know पसंद करते हैं सेलिब्रिटी, जब वो आपसे ऐसा कुछ कहते हैं तो आप क्यों उन लोगों उनकी बात नहीं सुनते हो? जब वो कहते हैं आपको कि भाई किसी को गाली मत बोलो, किसी को कुछ मत बोलो, तो then कुछ लोग, और मैं ये नहीं कह रहा कि सब लोग ऐसा करते हैं, munawar ki janta no doubt बहुत बहुत अच्छी है। मतलब जितने भी लोग हैं, जितने भी लोगों से you know जो भी थोड़ा बहुत मैं सोशल मीडिया पर देख पाता हूँ, मुनव्वर खुद भी बहुत ज़्यादा एक गुडविल में और बहुत ही ज़्यादा नेक दिल के इंसान हैं, और उनकी जो जनता है आगे वो भी कुछ इसी तरीके से ही देखिए उन्हीं के नक्शे कदमों पर चलती है। लेकिन कुछ गिने चुने और कुछ चुनिंदा लोग ऐसे कहते हैं ना कि मतलब कुछ गलत या फिर कुछ बेकार मछली जो है वो पूरे तालाब को गंदा कर देती है, एक पूरे साफ तालाब को गंदा कर सकती है एक गंदी मछली। तो बस उसी तरीके से कुछ गिने चुने लोग हैं जो इस तरह की चीजें करते हैं, जो कि रकस क्रिएट करना होता है और जो कि सोशल मीडिया पर मुनव्वर बहुत बार एड्रेस भी करते हैं कि भाई ऐसा मत करो, ऐसे गाली मत बको किसी को भी या कुछ भी ऐसा मत करो जिससे you know controversy. Munawar खुद कंट्रोवर्सी का शिकार नहीं होते हैं किसी भी, आ, <clears throat> वो डेफिनेटली ना ही प्रमोट करते हैं। तो फिर मैं वही सोचता हूँ कि फिर कहाँ से ऐसे लोग आते हैं जो अपने आप को क्लेम करते हैं कि वो मुनव्वर को पसंद करते हैं। आपको पसंद भी करना है लेकिन आपको उनकी बात भी नहीं माननी है। Now coming back to Mannara fans, Mannara Chopra के फैंस मनारा को पसंद करते हैं डेफिनेटली। मनारा की अभी तक अगर आप पूरी हिस्ट्री निकालेंगे या पूरी वो चीज़ें निकालेंगे, वो एक लड़की ऐसी है जो इन सब चीज़ों से, इन सब कंट्रोवर्सी से अपने आप को जितना मीलों दूर हो सके वो उतना मीलों दूर रखती है अपने आप को। वो कभी भी किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं पड़ती है। <clears throat> घर से बाहर आने के बाद बिग बॉस के जिससे मिलती है वो लड़की, हर किसी से वो इतने अच्छे से और प्यार से मिलती है। अंकिता लोखंडे से इतने अच्छे और प्यार से वो मिलती है। Munawar Faruqui से जब वो मिस वर्ल्ड 2024 के इवेंट पर मिली तो इतने प्यार से मिली और इतने अच्छे से दोनों ने बातचीत करी। जितने भी टाइम वो वहां पर थी, उस स्पेस में जितने भी टाइम वो थी, उतने अच्छे तरीके से उसने बात की। Anurag Dobhal की बात आती है तो Anurag Dobhal का कॉल खुद से mannara chopra के पास आता है कि मैं मुंबई आया हुआ हूँ और let's meet, मैं आ रहा हूँ घर पे और ये वो। तो उस ऐसे में एक कोई भी कोई भी एक नॉर्मल भी अगर इंसान होगा तो वो यही बोलेगा कि हाँ ठीक है, चाहे आपकी उस इंसान से कितनी भी हर्ट, मतलब आप कितने भी हर्ट हुए हो या फिर आपकी कितनी भी you know उस इंसान से नहीं बन रही है, आप फिर भी किसी को मना नहीं करोगे कि भाई मेरे घर मत आओ। तो Anurag Dobhal उनके घर गए, उन्होंने Anurag Dobhal को अच्छे से ट्रीट किया। हावेवर Anurag Dobhal ने कुछ कोशिश करने की, कुछ कुछ तंज और कुछ टॉन्ट मारने की कोशिश की, वहीं पर मनारा ने उनको एक बहुत ही मुंह तोड़ टाइप जवाब दे दिए। तो भाई mannara chopra इन सब चीज़ों से दूर रहती है। ईशा मालवीय के साथ भी मनारा के इतने पंगे हुए घर में, लेकिन बाहर आने के बाद ईशा मालवीय के साथ बहुत कॉर्डियल है mannara chopra, तो हर किसी के साथ। और वो कह भी चुकी हैं कि भाई मैं मैं ऐसी ही हूँ, मैं कंट्रोवर्सी में नहीं पड़ती हूँ और मैं हर किसी के साथ बहुत अच्छे से रहती हूँ बाहर नॉर्मल लाइफ में, मेरे को जो भी मिलेगा मैं अच्छे से ग्रीट करूंगी, जो भी मिलेगा अच्छे से बात करूंगी। तो जब ये सारी चीज़ें आपके दोनों आइडल्स के साथ होता है, I am talking about Munara and Munawar both, दोनों आइडल्स आपके ऐसे हैं जो बिल्कुल भी इन सब चीज़ों को प्रमोट नहीं करते, कंट्रोवर्सी को या फिर कोई ऐसी वॉर को प्रमोट नहीं करते हैं कि भाई आप इसके खिलाफ एजेंडा चला दो, उसके खिलाफ एजेंडा चला दो। Then why some people do it, फिर क्यों कुछ लोग ऐसा करते हैं, मुझे ये थोड़ी सी चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। हावेवर मैं समझने की कोशिश कर रहा था कि अच्छा भाई इसलिए होता होगा शायद से, या फिर इसलिए होता होगा, बट सीरियसली किस चीज़ की वजह से होता है और क्या होता है, मतलब किसने को देखो राइट्स किस, हर किसी के पास है कुछ भी बोलने का, बट अगर किसी ने बोल दिया, जैसे मुनव्वर के किसी फैन ने मनारा के खिलाफ बोल दिया, तो that doesn't mean कि वो ऐसी हो जाएंगी ना। ऐसी मनारा के ने अगर मनारा के फैन ने अगर किसी मुनव्वर के फैन को कुछ बोल दिया या मुनव्वर को बोल दिया, it doesn't mean कि मुनव्वर ऐसे हो जाएंगे। तो भाई ये अपनी अपनी अंडरस्टैंडिंग होती है, आपको ज़रूरी नहीं है हर चीज़ का रिप्लाई और वॉर में ही देना है या फिर हर चीज़ के लिए आपको वॉर हाथों में हथियार लेके खड़े हो जाना है। कुछ चीज़ें जो हैं वो बिना रिप्लाई के या इग्नोर करके भी आप बहुत अच्छे से कर सकते हो और बहुत अच्छा जवाब दे सकते हो। और मैं तो यही कहूँगा कि भाई वॉर से कुछ नहीं होगा हासिल, वॉर छोड़िए और देखिए प्यार बरसाइए, जो कि आपके आइडियल भी कहते हैं। नमस्कार, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।